गैस हम लोगोंने stack के बारे में काफी बात कि हमने का कि यार इसको array से implement करते हैं क्योंकि array तो बहुत अच्छा होता है और उसी के साथ array की सायता से हमने इसके सारे operations को implement कि हमने का stack top, stack bottom बहुत तरह तरह के हम लोगोंने functions लिखे अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि link list की सायता से किस तरह से इसको implement किया जा सकता है और देखेंगे कि क्या करना होगा, क्या उच्छित रहेगा, वो सारी बाते कर लेते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले मैं क्या करूंगा, कि एक link list बनाओंगा, बहुत ही simple से link list जो कि मैं बना लोगा कुछ इस तरह से एक data node है हमारा और दूसरा जो है pointer to the next node है, यह तो हमने link list में देगाई था, ठीक है, अब यह आप लोग को मालूम भी होगा कि यह क्या है, हम क्यों कर रहे हैं, यह सारी की सारी चीज़े आपको पता है, तो एक link list में बना रहा हूँ, ठीक ह मैं आपर क्या करूँगा, मैं आपर 7 लिख दूँगा, फिर उसके बाद यहा 22 लिख देता हूँ, और यह कोई भी number डाल दो, 4 डाल दो यहाँ पर, यहा 3 डाल दो, और finally at the end of the link list, इसको बड़ा कर लेता हूँ, यहाँ पर मैं डाल दूँगा null, ठीक है, क्योंकि end में हमारे link list के null होता है, तो एक बहुती simple वाली singly link list है यह, और यहाँ पर जो है, मैं null डाल देता हूँ, ठीक है, null डाल दिया मैंने, अब stack की बात करते है, stack क्या होती है, अगर मैं वापस से आ जाँँ, इस तरह से, यहाँ पर एक bin है, bin मतलब, एक यहाँ पर container है, जिसके अंदर हम numbers फैक करेते हैं, इस 7 को हमने फैका कुछ इस तरह से, ठीक है, फिर हम 22 number है, इसको भी फैक सकते हैं, इसके अंदर से, और अगर इसमें मान लो, अल्रेड़ी एक 8 number है, इसको हम निकाल सकते हैं, इसको हमने का था, यह push operation है, यह pop operation है, ठीक है, तो हम अगर इस link list को माने, कि एक stack की तरह काम करें, हम कुछ ऐसा चाहते हैं, तो आप मुझे एक बात बताओ, अगर मुझे इसमें push और pop करना है, देखो मेरे पास दो options है, मैं आपर बताता हूँ आपको, या तो मैं इसको top of the stack मानूँ, या इसको मैं top of the stack मानूँ, आप ये बताओ मुझे देखकर, कि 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 इस चीज़ को कौन सी direction को, जो starting of the link list है, या जो head होता है हमारा, वो मैं मानूँगा stack का top, या इसको मानूँगा मैं stack का top, अब बताओ, अगर मैं इस side से, ठीक है, मानलो मैं आपर लिख देता हूँ side 1, ठीक है, side 1 इसको बोल देता हूँ, side 2 इसको बोल देता हूँ, अब 1 में insertion और deletion आसान है, या फिर side 2 में insertion और deletion आसान है, और आपको पता है answer कि, link list पर हमने बहुत सारा time spent किया है, और आप लोग इमिडेटली बोलोगे, बिना रुखे किया side 1 पर आसान है, big O of 1 में हो जाएगा, insertion और deletion, तो मैं आपर लिख दूँगा, big O of 1 में, एक insertion हो जाएगा, और deletion भी हो जाएगा, तो insertion and deletion, ठीक है, तो यह जो है operation, यह हमारे big O of 1 टाइम में हो जाएगा, और यहाँ पर big O of N लगेगा, obviously आपको यहाँ से चला चला के pointer ले जाना होगा, और इसके बाद finally यहाँ पर adjustments लगाने होंगे, कि आखरी element निकालना है, तो structure भी बना देता हूँ, जल्दी से structure बना ले, तो आपको वैसे याद होगा linkless से, but again, एक बर और तो बनता है structure, ठीक है, तो struct node यहाँ पर, ठीक है, और struct node यहाँ पर मैं लिखूँगा, और यहाँ पर end data, ठीक है, यानिकि हमारे data होगा, जैसे कि यह 7 है, 22 है, 4 है, 3 है, और ए यह कोई नई चीज नहीं आप लोगे लिए, ठीक है, यह आप, हम लोगों ने बहुत सारा time जो है, spend किया, इस चीज़ पर, linkless पर, काफी time spend किया, ठीक है, अगर आप देख लो, playlist access करी, अगर आपने bookmark करी है, तो जरूर पता होगा आपको, तो यह structure हम लोग बना लेंगे, हमने pop operation की बात करी, कि किस तरह से हम कर सकते हैं, कौन सी side select कर सकते हैं, सिर्फ side selection भी किया है, मैंने operation नहीं करवाया आपको, मैं आपर, बस यह बता रहूं कि किस तरह से operations हो सकते हैं, तो push और pop जो हैं, वो इस side से होंगे, तो side 1 will be used, मैं आप लिख देता हूँ, side 1 will be used, for pushing and popping, ठीक है, तो यहां पर मैं लिख देता हूँ, for push and pop operations, push और pop operations के लिए, हमारी side 1 जो है, वो इस्तमाल होगी है, ठीक है, ऐसा क्यों, क्योंकि यार, big O of 1 में हमारा काम हो जा रहा है, ठीक है, यह हमने बात कर लिए, तो यह तो मेरा एक point हो गया, दूसा point यहां पर क्या है, कि pushing, popping जो है, वो big O of 1 लेंगे, तो आपको पता है, अब यहां पर हम एक चीज़ और बताते हैं, एक चीज़ और सुन लेते हैं, समझ लेते हैं, ध्यान से कि, जो stack है, वो empty कब होगी, और stack जो है, वो full कब होगी, अगर हम theoretically बात करें, तो stack कभी full होगी नहीं, क्योंकि हम हर बार नया note बना कि इसमें fit कर सकते हैं, side 1 से, ठीक है, और empty कब होगी, जब हमारा जो head pointer है, और head pointer को मैं आपर अभी top बोल दूँगा, ठीक है, और for obvious reasons, आपको पता है कि मैं इसको top क्यों बोला, देखो, मैं link list में terminology उसकरता था, head, जो मैं head बोलता था link list में, उसको आप मैं top बोल is now, मैं ऐसे करके लिख देता हूं, arrow लगा के, top, ठीक है, एक point ही हो गया, इसके बाद stack empty की condition, ठीक है, stack empty की condition, यहाँ पर देख लेते हैं, बहुत ही simple condition है, stack empty की condition, stack empty condition, क्या होगी stack empty की condition, तब खाली होगा stack, जब top जो है, top equals to equals to null हो जाए, यह condition होगी, ठीक है, जब आपका top ज इसका मतलब कि आपकी stack जो है, वो खाली है, इसके बाद stack full की क्या condition होगी, stack full की condition theoretically तो आपकी stack कभी full होगी ही नहीं, लेकिन practically आपके जो computer है, उसकी कुछ limitations होगी, और उसकी memory एक time पर exhaust हो जाएगी, और आपको कैसे पता चलेगा कि memory exhaust हो चुकी है, आपको पता चलेगा जब dynamically memory को allocate करोगे, तो आपको जो PTR होगा, वो null होगा, ठीक है, तो मैं यह आपर लिख देता हूँ, stack full जो है, वो कब होगी, तो stack full when, stack is full when, लिखना चाहिए है, चलो ठीक है, stack full when heap memory is exhausted, ठीक है, heap memory is exhausted, तो यह हमारा जो है, exhausted condition हमारी होगी, ठीक है, किसकी stack full की, stack empty, stack full की condition बहुत ह important है, क्योंकि यह जो, दोनों conditions ही है, हमें कामाएंगी, is full और is empty functions हमारे लिखने में, ठीक है, अब यहाँ पर आप लोग होगे, कि यार, हम डालते रहेंगे, stack के अंदर element, वो बढ़ती जाएगी, हमारी size stack की, तो आप हमेशा, अपनी stack की implementation में, जो size है, उसको fix कर सकते हो, त अपनी, is full की condition को, कुछ ऐसा कह सकते हो, कि मेरी जो stack है, इस में maximum 4000 element ही रहेंगे, तो आप वहाँ पर अपनी custom condition डाल सकते हो, एक custom size set कर सकते हो, और यह एक important point है, क्योंकि यह कभी-कभी पूछा जाता है, कि मैं linked list में, आप custom size क्या set कर सकते हो, और कैसे कर सकते हो, तो मैं आप लिख देता हूँ, you can always set a custom size, you can always set a custom size, ठीक है, और यहाँ पर, custom size आप कैसे set करोगे, आप अपनी जो is full condition है, उसमें कह दोगे, कि यार अगर इतने elements हैं, लिस्ट में, तो नहीं काम बनेगा, आप जो है, आपकी stack जो है, वो full हो चुकी, आप इस तरह से कोई message देदोगे, औ तो वो एक चीज़ आपकी बढ़ जाएगी, अच्छे, आपर एक बात मुझे बताओ, कि stack full होगी, जब heap memory exhausted है, यह कैसे पता चलेगा, यह हमें पता चलेगा, जो हमारा dynamically, जब हम allocate करने की कोशिश करेंगे, तो हमारा heap में pointer जो है, PTR जो है, वो null हो जाएगा, जब भी हम से हम लोग stack की implementation कर सकते है, link list की साहिता से, ठीक है, तो यह I hope कि आप लोग यहाँ पर इस वीडियो के बाद happy faces के साथ जाएंगे, मुझे बताना समझ में आ गई यह चीज़ या नहीं आ गई, और मैं आप लोग को एक बात और बताता हूँ, in fact, मैं आपको एक challenge देता हूँ देखो, यह सारे operations हमने stack में कर लिए है, ठीक है, कौन-कौन से operations होगे, mainly, एक तो आपका push होगा, ठीक है, push होगा, pop होगा, ठीक है, main operations की बात कर रहा हूँ, मैं अगर मैं बहुती basic operations, जो कि definitely हर stack में चाहिए, उनकी बात करना हूँ, तो हमने कौन-कौन से किये थे, push किया था हमने, pop किया था, हमने peak operation की बात की थी, हमने यापर peak operation की बात की थी, और is empty, is full की बात की थी, is empty, और बहुत असान है, is empty, is full, तो मैं आप लोग को बताई दिया है, is full, तो मैं आप लोग को challenge जो दे रहा हूँ, वो यह है कि आपको इसके अंदर क्या arguments डालने होंगे, और उस जितनी भी theory थी, जो भी मैंने आप लोग को practical के साथ array की साहिता से कराया, और link list की जो theory थी, उन दोनों को merge करके आप यह बना सकते हो, but definitely मैं आप लोग को सब कुछ बताऊंगा, तो यह सारे के सारे जो function है, यह आप implement कर सकते हो, एक हमारा stack top or stack bottom function भी था, तो वो भी आप चा as always, so, यहाँ पर आप लोग अगर इसको अच्छी तरह से implement कर पाए, तो आप यह समझ जाना कि भाई, आपकी जो link list की अभी explanation है, वो बहुत अच्छी हो चुकी है, और आप जो है, वो link list के बाश्या एक तरह से एक level पर बन चुकी हो, बाश्या तो नहीं कहूंगा, बट जहां बात आती है, चीजों को खुश से कर पाने की, वो आप बाश्या बन चुके हो, ठीक है, so, I hope कि आप लोग को यह वीडियो पसंद आएगा, मुझे बताओ कैसा लगा यह वीडियो, और उसी के साथ साथ जो मैंने आपर बाते आप लोग को लिखवाई है, यह आप लो कर दिया करो, इमिडेटली मैं कर देता हो, बात नोट्स बहुत जल्दी सारे जो लेसंस हैं, आपर मैंने जो बताए हैं, एक एक वीडियो के नोट्स में आप लोग को अवेलेबल करा दूँगा, तो हम लोग क्या करेंगे अगले वीडियो में आएंगे, और इन सारे उपर आपरेशन की जा सकते हैं, बट उससे पहले मैं चाहूँगा कि आप लोग खुछ से इन आपरेशन को करने की कोशिश करें, तो अगर आप लोग कोई वीडियो पसंद आयाते हैं, इस वीडियो को लाइक जरू करो, और उसे के साथ साथ जो प्लेलिस्ट आगर आप लोगो अपर आप लोग एकसेस नहीं करिये, तो इसको यहां क्लिक करके बुकमाग और यहां क्लिक करके सेफ जरू करना, उससे का हुआ कि यह प्लेलिस्ट आपके अपनी बन जाएगा, और बड़े अराम से आप लोग कभी भी आकर इसमें, जो वीडियो हैं वो देख सकते हूं, वीडियो इसी प्लेलिस में एड करने वालों, इस वीडियो को लाइक जरू करना, थैंक यू सो मच गास पूचिंग इस वीडियो, और आप लूचिंग नेक्स ताइम